जयपूर के जोबनेर रक्षेतर में भारी बारिश हुई है आपको बता दे की भारी बारिश से जो है घरों में दो से तीन फिर तक पानी भर गया है और भारी बार उसके बाद प्रिश्वासन बचाओं में जुटा हुआ है जोबनेर HDM अभिमन्यो सिंग कुंतल PWD विभाग और BDO PWD के अधिकारी मौके पर पहुँचे है आपदा प्रबंदन की टीम की JCB दमकल मौके पर पहुँचे है प्रिश्वासन द्वारा रात भर पानी निकासी निकालने की कोशिश तो ये बड़ी जुआनकारी आपको दे रहें जैपुर के जोबनेर से जहां पर 2-3 फिर तक पानी भर गया लोगों को काफी समस्क्याओं का सामना करना पड़ रहा है पानी निकालने की जो कोशिश है वो भी की जा रही है जैपुर के जोबनेर क्षेतर में भारी बारिश हूँ है लोगों को कितनी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और मौसाम से जुड़ी बड़ी अपडेट आ रही है राजस्तान में आज भी भारी बारिश की चितामनी जारी कर दी गई है दो जिलों में औरेंज अलट जारी किया गया है और प्रदेश के 20 जिलों में यलो अलट जारी किया गया है कई जिलों में स्कूलों की छुटी की घोशना भी कर दी गई है इस वक्त की ये बड़ी जानकारी आपको दे रहा है जहां पर भारी बारिश को देखते हुए चेतामनी जारी कर दी गई है दो ऐसे जिले हैं जहां पर औरेंज अलट जारी किया गया है और प्रदेश के 20 ऐसे जिले हैं जहां पर यलो अलट जारी किया गया है और स्कूल जाने में जो है काफी लोगों को दिकते बच्चों को दिकते तस्वीरे भी आई थी इसी पानी में जो है बच्चे अपनी जान जोखे में डाल करके स्कूल जा रहे थे तो कई दिलों के स्कूलों में छुट्टी की घोशना भी कर दी गई है तो भारी बारिश से अब जो है तस्वीरे देखने को जो मिल रही है वो चिंतित करने वाली है ये तस्वीर देखे एक वाहन जो है फस गया उसको कैसे निकाला ज़ा रहा है और इसी को देखते हुए प्रदेश के 20 ऐसे जिले जहाँ पर यलो अलर्ट ज़ारी किया गया है घर का सामान तैरता हुआ नजर आ रहा है और स्कूलों तक में पानी घुज गया जिसमें जो स्कूल का सारा समान वो जो है बिखरा हुआ नजर आया और इसी को देखते हुए इसकूलों में छुटी के आदेश दिये गए है तो भारी बारुश से बुरा हाल है अलग-अलग जगहों से जो तस्वीरे देखने को मल रही है वो चिंतित करने वाली है और मौसम विभाग ने जो है अलट भी जारी कर दिया है लोगों से यही अपील की जारी है कि जरूरी हो तबी घर से बाहर निकले और अलग-अलग जगह से तमाम रिपोर्टर्स हमारे साथ लाइब जुड़े हुए है राकेश शर्मा जैपूर से हमारे साथ लाइब जुड़े हुए है और साथी साथ और भी रिपोर्टर्स हमारे साथ जुड़े हुए है उनका रुख करेंगे सबसे पहले राकेश का ही र स्वीर दिखाएं स्वीर तेजा जी मार्ग यह सरकिल है यहां सरकिल पर यह चुकी मुक्मंत्री का इलाका है यहां यह सड़के नई नई बनी है इसमें बहुत घहरे गड़े हो गड़े हैं और कल यहां जमाजम बारिश जब होई थी तो यहां पर लंबा ट्रफिक जाम लग गया आसपास के जि दिखा सकते हैं कि जिस तरीके से सड़कों में जो गड़े हुए हैं यह निश्चित तोर पर बारिश के दोरान कई बार जान लेवा साबित हो जाते हैं और जो जिम्मेदार अधिकारी हैं चाये वो नगर निगम के हो जेडिये के हो या और दूसरी एजिंसी हैं वो उनको इनसे कोई ले देना नजर नहीं है हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ट्रैफिक पुलिस के जो वो बेरिकेट्स लगा करके इन गड़ों की जानकारी दी गई है इस बारिश में किसी तरह की दुरगटना ना हो इस तरह के लिए जो जिम्मेदार विभाग हैं यह गड़े भ भरा हुआ है तो अब उससे हालात जो है दुरगटना के साथ साथ अब बीमारी और महामारी के भी हो सकते हैं क्योंकि लगातार कई दिनों से बारिश जारी है और बारिश के कारण जो पेजल आपूर्ती की जारी है जो पाइप लाइन है उन पाइप लाइनों में भी जो ब रही है वो शुद्द नहीं है ऐसे में दिमागी वुखार पेट हैजा और पेचिस जैसी कई गंभीर बीमारियां जो जानलेवा थाबित हो सकती हैं उनके फैलने के असार बढ़ गए हैं हम जैपुर के अलावा तमाम जो बहारी इलाके हैं चाहे हिंड़न, करॉली, गंगाप बरतपुर, जोबनेर, जहां बूंदी, पाली, जहां जोरदार बारिस हुई है, उन तमाम इलाकों के हालात ऐसे हैं कि वहाँ पर ना तो स्वास्तिबा की टीम अलर्ट है, ना ही प्रसासन के वो अलादिकारी जो मौसमी बीमारियों को रोकने का प्रयास कर सके हैं, क्योंकि बारिस के साइड एफेक्ट के रूप में अब बहुत ज़्यादा मौसमी बीमारियों फैलेंगी, लोगों को चपेट में लेंगी, लेकिन किसी तरह की विवस्ता वहाँ पर अभी तक नहीं की गई है, राजदानी जैपुर में इस बार एक हजार 40 mm पिछले 25 साल का रेकॉर टूटा है बारिस का और इस पानी की जरुत इसलिए भी है क्योंकि लगबख 700 से 800 फिट जो भूजल का इस तरह जैपुर में गिर गया है, जो कि लगबख 200 के आशपास लेका था, आपका रुक करेंगे, दीपक हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए है, उनका रुक कर लेते परेसानिया जहली पड़ रही है और नार्किय जीबन जीने को लोग मजबूर हो रहे है, हालात ऐसे है कि लोग अपने घरों से नहीं निकल पा रहे है, और ऐसे बीमारियाओं का डर जो है, वो शतारा है लोग चिल्तित नजर आ रहे हैं लोगों का कहना है कि परसासन को तमाम सिकायत करने के बाब जूद भी ना तो कोई पानी की निकासि की गई और ना ही पहले से कोई इंतजाम किये गए अब घरों के सामने पानी भरा हुआ है लोग घरों से नहीं निकल पा रहे हैं मैं इस वक् करके मैं बताऊंगा क्योंकि पानी बहुत गंदा है और ऐसे में हालात ऐसे हैं कि यहां से फिसलने का जो डर है फिसलने का जो डर है वो सबसे ज्यादा बना हुआ क्योंकि पानी का रंग देखिए आप यह इतना जहरीला पानी है कि इसमें कीडे मकोडे और बीमारियां जो है बहुत पन हो रही हैं लगाता है जो लोग हैं वो यहां के परिशान नजर आ रहे हैं लोगों से बात करेंगे कि किस तरह के हालात हैं लोग यहां पर बहुत परिशान आ रहे हैं किस तरह के हालात हैं आपके आपे सर आलात बिलकुल नार किये हैं और इस पानी में जो काई है और इसमें इतनी बदवु आ रही है कि जीना दुमाल का रखा है और सबसे बड़ी समस्या ही है कि पूरवरती सरकार के सामने हमने कितनी ही बार बिन्नतें की कि एक नाला है जो बीच में करीफ सौ मीटर तूटा हु जाए तो यह कॉलोणी बिमलकुंज और हमारे पास में पुसवाटिका नहीं पुसवाटिका यह सारी सूर्या सिटी सारी कॉलोनी को राथ मिल सकती है पितली बर्स भी यह कहा था इस बार नाला हो जाएगा उससे पहले भी यह कहा था लेकिन पूरवरती सरकार के कानों पर जूं तक नहीं रहेंगी है अब क्या आलात है आज अब इस्तिति इतनी नार किया के कल सामको हमारे पड़ोस में एक दोभी का मकान है वो नाले के पास रहता है उसका बच्चा नाले में गिर गया उसको लेने के लिए उसकी औरत भागी वो गिर गई बड़ी मुश्किल्च परशासन को निर्देश दिये यदि उन परशासन के निर्देशों पर अमूल चूल ध्यान दिया गया तो निश्चित रूप से हमें उम्मीद बनीए कि हमारे माननी ये बजल्लाल जी निश्चित रूप से राहत दिलाएंगे उनसे हम ऐसी अपक्छा करते हैं अभी कई प असम विबाग ने कई जगह पर जो है औरेंज अलट येलो अलट जारी किया है अभी टॉंक में क्या तस्वीर देखने को मिल रही है अगर आसपास लोग हो उनसे भी बात चूट कीजे पहले तो आप तस्वीर दिखाए आपके बैक्ग्राउंड में ही नजर आ रहा है कि मह आप है वो लगातार स्कूलों में आ रहा है और यह एक जगह है अंभीका नगर देवली रोड पर जहां एक स्कूल है प्राइविट स्कूल और इसके आगे यानि की कॉलोनी है लेकिन लोगों को इस पानी के अंदर से गुजरना पड़ रहा है तीन फीट के करीब यहां पा से आने जाने हो रहे है वह दीक्कत आरही है अगर उदर चले जाते रहाने में परब्लम हो रही है अगर कोई साधा नी के लोगो ऋक्लात पड़ा लेकिन पानी के अंदर से गुजरना पड़ रहा है कुछ yap. बत्यूल से और बच्छों को फुमें बच्छो इसकोल चुटटी पानी के अंदर से किस तरीकी परिशाणी होती है बच्चों को एक साथ ही उदर से खटा करके लेके आना पड़ता है बस में हम लोग कुद सुबह मौर्णिंग में टाइम दिया जाता है कि इस ताइम आप लोग को खड़ा होना है और उदर जाना है इस तरीके की परिशानियों का सामना करना पड़ा है लगातार बारिश हो र हमने ऐसा कोई आशवाषन मिला नहीं है हम लोग हम लोग लगातार वहां पर जाकए हम लोग इसके ग्यापनinal दे के आ चुके की तरफ से कि हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा परिशानी हो रही है और इस अगस्त में तो इतनी चुटिया हो गई है कि लगातार हमारे बच्चों को चुटिया भी देनी पड़ रही है तो उनका जो कोर्स है वो भी कंप्लीट नहीं हो पा रहा है और पढ़ाई में बह पढ़ेंगी कैसे आप करूख करेंगे जोदपूर से हमारे साथ चंदरशेकर व्यास जुड़े हुए है चंदरशेकर अभी वहाँ पर क्या हालात बने हुए है क्योंकि कई जगों पर जलबराव की स्तिती सड़कों पर गड़े की तस्वीर आई सियम बजलाल ने है जो प्रदेश भर में अलग जगा सभी जो जिलों में दिखाई दी रहे हैं शहर में जगा जगा पानी भराव की स्तितियां है इसके अलावा जो बरसात के जो साइड एफेक्ट होते हैं जैसे खड़े हो जाना सड़क पर खड़े जो है कई ना कई लोगों को बहुत ज़ पानी की यही इसके बार जब हम थोड़ा सा नजर इस तरह गुमाते हैं तब आपको नजर आएगा कि किस तरह से जो खड़े हैं जिनके अंदर से गाड़ी निकालना भी जो है एक मुसिबत का काम है आप देख सकते हैं किस तरह से जो दूपया चालक जब भी जा रहा है तो और जिस तरह की बात करें की जो अधिकारी जो है गाउंड पर दिखाई कई जोद्पूर में देर नहीं रहे हैं ज्यादा तर जो अधिकारी एसी रूम में बैठ के प्लानिंग करते हैं जिसके चलते लोगों को कही लोगों की जो फीड़ा है वो नहीं समझ भार है यह आप देख सकते हैं यहां पे लोगे करते हैं लोगों में गजब का आक्रोश है जो आहलात है बात परेंगे कुछ लोगों से सर क्या इसीती रहती है आपके आपे माता के धान में आम दिन ये पारिस्टा पानी बरा रहता है यहां पे नाले वगर टूटे हुए है आए दिन यहां पे एक्सिडेंट होता है गाड़िया धस जाती है यह पूरा नाला डटा गए वह फैल हो गए हैं सर जो यह सड़क लंबे समय से खड़ाब रहती है बरसा से पहले इसको दुरूस्त किया गया और वापस कब दूरूस्त होगी अभी हो नहीं रहे हैं काफी वारे मापोर को बोला है हम लोगों ने लेकिन कर नहीं रहे हैं पानी की बहुत ज़्याद किसे को किया पता नहीं हो अभी तंसीत नहीं हुआ है नहीं हुआ है एक गंड़ा उसने पान करते हैं सर सुनवई भी बहुत कम होती है इदर जोदपुर में कोई तरह की सुनवई नहीं है इदर मातार्थान के इला के अंदर कोई तरह क्या मतलब आज रोड बनाए तो दो घन वापिष तूड़ जायेगा एसा हमा उलेज फीले मैं चीमें यह सामगे निकासी नहीं है पानी की निकासी नहीं हो रहा हो रहे करण जित्ति वार बाश्च कहा है बड़ी बड़ी गाडियन निगलती है और 이 पत्रों की ग्णैन, वह सब जाज जाती है कहीवार एक्षी तक वापस सुद नहीं ली जाती है और सबसे बड़ी बात करें तो जो मांसुन के जो दावे किये गए थे कि मांसुन से पूरु जो प्रसासन ने सारी तयार यहां कर ली है आप देख सकते हैं लोगों की जबानी हमें पता चला है कि जो नाला था उसकी जो बेसिक सपय होती है इनाले की वो भी ने की गई जिसके चलते पानी की निकासे नहीं हो पाती है और चूंकि यहां पर भारी वाहन निकलते हैं और इसके चलते जो रोड दस जाती हैं लोगों को कई दिक्कतों का सामना करना पढ़ रहा है और सबसे बड़ी बात करें तो जिस तरह से बारिश के इस्तिती गड़े बने हुए नजर आ रहा है पानी के निकासी नहीं हो रही है आम जंता को काफी परिशानी हो रही है इस्तिती जस्त की तस्बनी हुई है कोई सुधार नहीं देखने को मल रहा है शुक्रिया आपका और तमाब